Khargone के दंगों के पीछे की सच्चाई क्या है? रामनवमी के उस दिन क्या-क्या उस घटनाएँ हुई जिसके कारण Khargone देर रात तक जलता रहा? हमारे साथ बात करने के लिए अभी मौजूद है मनोज रघुवंशी जी। ये शांति समिति के मेंबर है। यहाँ का जो रघुवंशी समाज है वो 10-15 साल से रामनवमी की जुलूस भी निकालता है। मनोज रघुवंशी जी भी उस उस मेंबर्स के पार्ट है जिन्होंने ये जुलूस पिछले कई सालों से निकला। लेकिन इस रामनवमी में क्या वो अलग हो गए जिसके कारण हाथ से बात बिगड़ती नजर आई और पूरे रात तक हमने देखा कि Khargone में कैसे डर का माहौल बना रहा। रघुवंशी जी, आपसे बात हो रही थी, आप कह रहे थे कि आप लोग 10-15 साल से रघुवंशी जो समाज है यहाँ पे वो रामनवमी का जुलूस निकलता था। कभी ऐसा हुआ है पहले जब आप लोग इसी मोहल्ले से, इस मस्जिद के एरिया से निकाल निकलते थे और ऐसे पथराव हुए या फिर ऐसे कोई माहौल बिगड़ा?
कभी नहीं ऐसा हुआ। और आपकी जानकारी के लिए बता दूं मैं, रघुवंशी समाज यहाँ बाहुल्य क्षेत्र है और हम सब मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम के वंशज हैं और भगवान राम ने और हमारे समाज ने कभी भी ऐसा किसी के बारे में गलत नहीं सोचा कि किसी के ऊपर हम किसी प्रकार का पथराव करें। और रही बात जो घटना हुई है रामनवमी को, हमारे जुलूस पे कतई कुछ नहीं हुआ है। राम जी का, हमारे समाज का जुलूस बहुत शांतिप्रिय निकला। केवल थोड़ी हरकत ये हुई थी, तालाब चौक में मस्जिद के सामने बैरिकेड्स लगा दिए गए थे। वो बैरिकेड्स एडिशनल एसपी की हठधर्मिता से लगे थे। मैंने एसपी सर से बात की, मेरे समाज के लोगों ने एसपी सर से बात की, भाजपा के प्रदेश उपाध्यक्ष श्याम जी ने एसपी सर से बात की, रंजीत डंडीर जी ने बात की, सबने बात की। फिर एसपी साहब ने एडिशनल को बोला कि आप बैरिकेड से पीछे कर लो। उसके बाद भी उन्होंने बैरिकेड से पीछे नहीं किए। ये सुबह नौ बज के पचपन मिनट की घटना है, ठीक है ना। और ये जुलूस जब वहाँ पहुँचा तो हमारे बच्चे, माता, बहनें सभी थी। हमने बहुत निवेदन करा लेकिन उन्होंने नहीं सुना। फिर बात इतनी बिगड़ती दिखी तो उन्होंने फोर्स बुला लिया। मस्जिद के सामने जो बैरिकेड्स लगाए तो वहाँ फोर्स इकट्ठा हो गया।
तो एक जो अफवाह सम, फैल गई कि मस्जिद के सामने जुलूस को रोका गया, इसमें कोई अन्य धर्म के लोगों की कोई हिस्सा नहीं थी। आप कह रहे हैं कि वहाँ के जो एडमिनिस्ट्रेशन थे उनकी गलती थी कि उन्होंने बैरिकेड लगाया।
बिल्कुल किसी मुस्लिम भाई को कोई तकलीफ नहीं थी, किसी हिंदू भाई को मुस्लिम से तकलीफ नहीं थी। और हमारे समाज का जो जुलूस आज से नहीं बहुत पुराना निकल रहा है। ये जो दोपहर में जुलूस निकलता है इससे समाज का कोई लेना देना नहीं, लेकिन हिंदुओं का जुलूस था, हमारे समाज के लड़के भी उसमें शामिल होते हैं, Khargone के सर्व हिंदू समाज उसमें शामिल होता है। हमारे जुलूस में कोई पथराव नहीं हुआ। हमारा जुलूस केवल बैरिकेड लगाने से थोड़ी स्थिति जरूर बिगड़ी थी। हम सब हमारे समाज के लोगों ने उस स्थिति को आपसी विवेक से, और हम नहीं चाहते थे कि हमारे जुलूस पे किसी प्रकार का विवाद बने, और हमारे समाज के सभी बच्चों ने, माताओं ने, वरिष्ठों ने उस जुलूस को इतनी संयमता से लिया, हमने पुलिस की बहुत सुनी भी, हमको डांटा भी, फटकारा भी कि आप ऐसे निकल जाओ, लेकिन हमने हमारे अधिकार बताए कि हमको तालाब चौक में घूमने से क्यों रोका जा रहा है। किसी मुस्लिम भाई को तकलीफ नहीं, फिर मुस्लिमों के बीच में ये भय की वातावरण, हिंदुओं के बीच में ये भय बैरिकेड्स के रूप में कहाँ से आ गया। जब एसपी सर से सिद्धार्थ जी से बात हुई तो उन्होंने हमारी बात को स्वीकारा और ये दस फीट पीछे करे और बैरिकेड से कहाँ लगाए थे, सड़क पे लगाना था सुरक्षा के लिए तो मस्जिद के सामने लगाना था, दीवार के रूप में लगाना था। ये एक व्यवस्था होती है। एडिशनल एसपी वहाँ सरेआम बोल रहे हैं सबके सामने कि मेरे आदेश है, मैं एसपी की नहीं मानता। तो ये एक अफसर इस प्रकार से हठधर्मिता करेगा एक धार्मिक जुलूस की को लेकर, वो भी उस दिन जब रामनवमी का त्यौहार हो, उस दिन रमजान का त्यौहार चल रहा हो, रमजान की इबादत के महीने चल रहे हो, ऐसी परिस्थिति में ऐसी इस प्रकार से हठधर्मिता और एक बैरिकेड्स को आगे पीछे करने के लिए विवाद खड़ा कर देना, विवाद खड़ा कर देना, क्या ये विवाद और ये बहस समाज में अच्छा संदेश देती? ये कहीं ना कहीं ये संदेश समाज में गया होगा कि ये गलत हुआ है। उसके बाद जैसे ही बैरिकेड्स दस फीट पीछे हुए, हमारा जुलूस मस्जिद के सामने से पुलिस चौकी से होते हुए हमारे रास्ते पे चला गया।
तो आप कह रहे हो आपका जुलूस भी मस्जिद के सामने से गया, लेकिन कोई कुछ ऐसा बर्ताव नहीं हुआ, ना कि मस्जिद से पत्थर आए, ना कि दूसरी तरफ से पत्थर हुआ, सब शांतिपूर्वक चीज खत्म हुआ।
बिल्कुल सब शांति, बिल्कुल ना मस्जिद से कोई फतरा हुआ, ना हमारे जुलूस को कभी तालाब चौक में किसी को तकलीफ नहीं रही मस्जिद के सामने जाने से। मस्जिद वाले भी ये नहीं बोल सकते कि आप लोग ना आओ, उनको भी कोई तकलीफ नहीं। हमारा उत्साह और हमारी भक्ति का जो जुलूस है बिल्कुल निकलता है और हमारे डीजे में भी व्यवस्थित राम जी की धुन चलती, राम जी की सेना चली, ये वाला भजन चला। ये हमारा अधिकार है और हम राम जी के हैं और हमारे भगवान मर्यादा पुरुषोत्तम राम का, राम जी का सतयुग का इतिहास देख लो, राम जी ने कभी भेदभाव नहीं करा है, तो उनके बच्चे भेदभाव क्यों करेंगे। और रघुवंशी समाज खरगोन का तो सबका सुख दुख का साथी है, सबकी मदद करता है। लेकिन जो दूसरे जुलूस में हुआ वो हम सुनकर, पूरा खरगोन सुनकर आज भी भयभीत हैं कि ये कौन लोग थे जो इस प्रकार से प्लानिंग करके, अगर मान लो तालाब चौक में दूसरा जुलूस तीन बजे बाद निकल रहा था, उनको दो बजे की अनुमति थी, तो दो बजे उन्होंने समय पर निकाल लेना था जुलूस। वो जुलूस दो बजे की बजाय शाम को पाँच बजे क्यों रवाना हो रहा है? क्यों नहीं वहाँ मौजूद अफसरों?
बहुत, आप बहुत महत्वपूर्ण एक चीज कह रहे हो, तो इसी, इससे पहले मैं आपसे पूछूंगी, दो जुलूस क्या हमेशा से निकलती आ रही है?
नहीं, दो जुलूस हमेशा से तो नहीं निकलते आ रहे। जो तालाब चौक का जो सेकंड जुलूस जो निकलता है वह जुलूस सर्व समाज मिलकर निकलता है। उसमें बजरंग दल के लोग भी रहते हैं, ये उसमें बजरंग दल के लोग भी रहते हैं, बीजेपी के भी लोग रहते हैं, कांग्रेस के भी लोग शामिल होते हैं, विश्व हिंदू परिषद के भी होते हैं, आरएसएस के होते हैं।
ये कब से निकल?
सकल हिंदू समाज मिलकर उस जुलूस को निकालता है। और अभी जो जुलूस निकला था उसको गोरक्षा समिति का एक सम, समिति बनी है, वो ग्यारह लोगों ने उसको मैनेज किया था। अनिल गुप्ता उसके प्रमुख थे और भी उनके मित्र प्रमुख थे, ऐसे सब लोग मिलकर निकाल रहे थे।
तो जैसे रघुवंशी जी, आप या फिर आपके जो अन्य रघुवंशी समाज के वरिष्ठ लोग थे, उन्होंने आपके पहले जुलूस को शांतिपूर्वक निकालने की एक जिम्मेदारी उठाई और आप लोगों की जुलूस जिम्मेदारी से शांतिपूर्वक निकल गई।
दूसरी जो जुलूस निकली, क्या वहां पे जिम्मेदारी में कोई चूक हुई?
देखो, हमने तो हमारी जिम्मेदारी हमारे समाज के बच्चे से लेके बड़ों से लेके महिलाओं ने निभाई। ये तो जिम्मेदारी की बात क्या कर रहे हो मैडम, वहाँ जो व्यवहार किया गया था बैरिकेड से लगा के, वो बहुत गैर जिम्मेदार था। अगर हम संयम खो देते तो हमारा शहर उसी समय अशांत हो जाता, लेकिन हमारे राम जी ने हमको सद्बुद्धि दी और राम जी कभी भी ऐसा नहीं चाहते, इसलिए हम उस मार्ग को, हमने बैरिकेड्स को छोड़ दिया, हमने बातचीत से बैरिकेड्स का हल निकाला। लेकिन जो दूसरे जुलूस निकला, जो उनका समय था दो बजे का, उनको अनुमति दी थी प्रशासन ने, गोरक्षा समिति और जो सा, साथी लोग हैं उन्होंने अनुमति ली थी दो बजे का। अब दो बजे का उनका समय तीन चार बज गई, वो वहाँ तालाब चौक में इकट्ठे हुए और जो इकट्ठे हुए थे, एसपी साहब से मेरी बात हुई, वो समय पे अगर निकल जाते, वहाँ जो झांकियाँ भेल
क्यों नहीं निकली? और हमने ये भी सुना है, आप ज़्यादा बताएंगे अच्छे तरीके से, क्या कोई प्रोवोकेटिव मैसेज भी गया था? क्या कोई ऐसे नारेबाजी हुई जिसके कारण आपको लगता है कि आ, दोनों पक्षों में से एक आ, जोश का माहौल बन गया, या फिर ऐसी कोई भी वातावरण वहाँ पे क्रिएट हुआ?
नहीं, वहाँ डीजे जरूर बजे थे, राम के गीत बजे थे और जय सिया राम के नारे लग रहे थे। ये नारे लगाना और डीजे बजाना, इससे तो तकलीफ किसी को होना भी नहीं चाहिए, ना मुस्लिम भाइयों को होना चाहिए। मुस्लिम भाई की अजान दोनों टाइम बजती, किसी हिंदू भाई ने कभी उसका विरोध नहीं करा। और अगर उससे इनको तकलीफ हुई है और इनने पथराव किया है तो ये गलत किया है। अब ये परंपरा जो डाली गई है जुलूस पे पथराव की, और खरगोन का इतिहास है, खरगोन में हमेशा हिंदुओं के जुलूस पे ही पथराव हुआ है। इनके ताजिए भी निकले, कभी कोई पथराव की पहली घटना नहीं हुई। क्रिया की प्रतिक्रिया जरूर यहाँ हुई है, लेकिन क्रिया पहले से किसी ने नहीं की है। ये चिंतनीय विषय है, ये खरगोन के लिए सोचने का विषय है। लेकिन जो रामनवमी पे हुआ है, जो घाव रामनवमी पे किसी भी वर्ग के लोगों ने दिए हुए, मैं हिंदू मुसलमान की बात नहीं कर रहा हूँ, लेकिन वीडियो, आजकल सोशल मीडिया का जमाना है, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का जमाना है, वीडियो बता रहा है, वीडियो स्पष्ट बता रहा है वो चेहरे जिनने ऐसे मंजर खड़े कर दिए कि वो मंजर देख के हर व्यक्ति की आंखों में आंसू आ सकता है। वो मंजर से मेरा खरगोन पूरे देश में बदनाम हो गया है। मेरे खरगोन को कहीं का नहीं रहने दिया उन लोगों ने जो उपद्रवी थे। वो किस वर्ग के थे?